Hi friends, welcome back to Education India. तो आज हम बात करेंगे किसान कर्ज माफी के बारे में। आपको बता रहे तो मोदी सरकार आपके लिए बहुत बड़ा ऐलान और बहुत बड़ा तोहफा लेकर आ रही है कर्ज माफी का, और सभी किसानों का दो से तीन लाख रुपए का ये तोहफा होने वाला है। तो अभी आपको इसी तोहफे के बारे में और इसी बड़ी खुशखबरी के बारे में अभी जानकारी पूरी की पूरी दी जाएगी, इसलिए आप ये वीडियो देखते रहिए पूरा का पूरा ध्यानपूर्वक लास्ट तक, ताकि आपको इस तोहफे की पूरी की पूरी जानकारी मिले और आप इस तोहफे का लाभ ले पाए। लेकिन उससे पहले हम आपसे एक छोटी सी गुजारिश करना चाहते हैं कि यदि आप कोई भी जानकारी ऐसी ही प्राप्त करना चाहते हो सबसे पहले, तो आप कर लो फटाफट से हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब, ताकि आपको आगे भी ऐसी ही जानकारी मिले सबसे पहले। और सब्सक्राइब करने के लिए आपको वीडियो के नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, आपको उसको दबा देना है। और जिससे आप उस सब्सक्राइब बटन को दबाएंगे तो पास ही में आएगा एक घंटी का निशान, उसको भी आपको दबा देना है ताकि आपको जानकारी सबसे पहले मिले कर्ज माफी की। और साथ ही में आप इस वीडियो को अपना सपोर्ट भी प्रदान करिए, जिसके लिए आपको वीडियो को लाइक और शेयर करना होगा। लाइक करने से आपका सपोर्ट मिल जाएगा इस वीडियो को, और शेयर करने से ये वीडियो आपके भाई बहन मित्रों के पास जाएगा। इसलिए आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करके इस वीडियो को अपना सपोर्ट जरूर प्रदान करिए। तो अब हम बात करते हैं कर्ज माफी के बारे में और आपको बता देते हैं कि किस प्रकार से प्रधानमंत्री किसान कर्ज माफी की प्रक्रिया होने वाली है। तो मोदी जी आप सभी के लिए बहुत बड़ा जो है तोहफा लेकर आए और सभी को कैसी माफ़ी की राहत दे रहे। आपको बताएं तो ये बहुत ही बड़ी पूरे देश के किसानों के लिए सौगात है, क्योंकि इसमें सभी किसानों की जो है मांग पूरी हो रही है और वह उनकी मांग थी कर्ज माफ़ी की, जो कि अब मोदी सरकार कर रही है पूरा और सभी किसानों का जो है पूरा का पूरा कर्ज माफ कर रही। अब कैसे करिए, क्यों करिए, इसके बारे में अभी आपको जानकारी दे देते हैं। और आपको बता रहे तो ये जो कर्ज माफी हो रही है वह पच्चीस जुलाई से पहले ही हो रही है, यानी कि पच्चीस जुलाई से पहले पहले आप अपना कर्ज माफ करवा सकते हैं। तो देखिए किस प्रकार से आपको कर्ज माफ करना है, इसलिए आप ये वीडियो पूरा का पूरा देख लीजिए और आप सबसे पहले अपना कर्ज माफी करवा लीजिए। तो लोकसभा के संसद में हनुमान बेनीवाल जो कि एक सांसद है, उन्होंने कहा है कि एक बार फिर से संपूर्ण कर्ज माफी होनी चाहिए। यानी कि उन्होंने कहा है कि जिस प्रकार यूपीए के दलों ने दो हज़ार आठ नौ में की थी कर्ज माफी, उसी प्रकार एनडीए को भी फिर से कर्ज माफी करनी चाहिए दो हज़ार उन्नीस बीस में। उन्होंने यह सुझाव जो है यहाँ पे संसद में सभी दलों और सभी जो है यहाँ पे सांसदों के सामने रखा। उनका कहना यह है कि किसानों की जो समस्या है उनका समाधान जो है एक कर्ज माफी के रूप में आसानी से हो सकता है। ये हनुमान बेनीवाल ने एक बहुत बड़ी बात कही है किसान को लेकर।
तो नागौर के वर्तमान सांसद हनुमान बेनीवाल की तरफ से ये बड़ी अपडेट आई है कि ग्रामीण विकास और जो है यहाँ पे किसान कल्याण विभाग को लेकर वह पूरी तरह से जुटे हुए हैं कि किसी प्रकार से जो है किसानों की मांगों को पूरा करा दिया जाए। और इसी को लेकर यहाँ पे रालोपा यानी कि राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के नागौर सांसद हनुमान बेनीवाल ने ये बहुत बड़ी संसद में आवाज़ उठाई है किसानों के प्रति और उन्होंने यह कहा है कि किसान हमारे अन्नदाता है, अन्न उत्पन्न करने वाला है और इसके अलावा जो है देश की रक्षा में किसानों के बेटों ने भी शहादत दी है। उन्होंने कहा है कि किसान हर वक्त हर समय हमारे लिए जो है पूरी तरह से सर्वोच्च न्यौछावर करते थे और इसी कारण उन्होंने कहा है कि हमें भी किसानों के लिए बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा है कि, कि जो है आज़ादी के पहले सामंतवाद था और उसके बाद अकाल के साय तो कभी बाढ़ से किसान पीड़ित रहा है। इन्होंने ये बात कहते हुए कहा है कि किसान को हर वक्त जो है दुख झेलना पड़ा है, लेकिन अब मोदी जी की जो है शासन है, इसी कारण जो है मोदी जी कुछ ऐसी योजनाएं लाए जिससे किसानों का भला हो और उनको ये पता चल जाए कि अब सिर्फ और सिर्फ किसानों का ही शासन है, न कि किसी ऐसी सरकार का जो कि किसानों के प्रति बिल्कुल भी उदारवादी नहीं है। और इसके अलावा उन्होंने यह कहा है कि किसानों की कर्ज माफ़ी होनी चाहिए और कर्ज माफ़ी की दिशा में बहुत बड़े बड़े मोदी सरकार के द्वारा कदम भी उठाए जाने चाहिए। उन्होंने कहा है कि एक लाख चालीस हज़ार करोड़ का बजट किसान कल्याण कोष पर खर्च होना चाहिए और ये बहुत बड़ा कदम साबित होना वाला है। और इसके अलावा उन्होंने यह कहा है कि फसली बीमा कंपनियों का फर्जीवाड़ा भी रोका जाना चाहिए, जिससे किसानों की समस्या जो है और भी आसान हो, समस्याओं का समाधान और भी आसान हो। ये यहाँ पे हनुमान बेनीवाल ने बात कही है। उन्होंने कहा है कि बीमा कंपनियां इसमें प्रीमियम तो ले लेती हैं, जो यहाँ पे फसल बीमा योजना प्रारंभ की गई है उसमें, लेकिन क्लेम नहीं देती है। और उन्होंने यह कहा है कि कंपनियां बड़े स्तर पर किसानों के साथ धोखाधड़ी भी कर रही है और ये बात बिल्कुल सही है, हनुमान बेनीवाल ने ये बात कही है। और इसके अलावा उन्होंने कहा है कि राजस्थान सहित कई प्रदेशों में तो अभी बारिश नहीं हुई है, फिर किसान बिना फसल बोए बीमा कैसे करवाएगा, ये भी बात कही है यहाँ पे किसानों के प्रति। और उन्होंने कहा है कि हर वक्त जो है बीमा होना ही चाहिए, फसल की तारीख जो है इकतीस जुलाई से इकतीस अगस्त की जानी चाहिए। ये भी बड़ी अच्छी बात कही है फसल बीमा प्रीमियम योजना को लेकर आपके हक में। और वहीं इसके अलावा आपको बताएं तो हनुमान बेनीवाल ने किसान कल्याण कोष में एक और बड़ी बात कही है कि किसान कल्याण योजनाओं का रिव्यू होना चाहिए। उन्होंने कहा है कि जो है पिछले पाँच सालों में किसानों के लिए जिन महत्वपूर्ण योजनाओं जैसे पीएम कृषि सिंचाई योजना, फसल बीमा योजना, इनाम आदि की शुरुआत प्रधानमंत्री मोदी जी ने की और उनके अधिक बेहतर परिणाम कैसे है, इसके लिए उनका रिव्यू करना बहुत जरूरी है। उन्होंने कहा है कि आर्थिक सर्वेक्षण दो अठारह की रिपोर्ट के हवाले से जो है इस रिपोर्ट के अनुसार हमारे देश में 14.2 करोड़ हेक्टेयर भूमि कृषि योग्य है और देश में जो है तकरीबन बावन प्रतिशत हिस्सा अनियमित सिंचाई और मानसून पर निर्भर करता है। और इसके अलावा उन्होंने यह कहा है कि कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय और जो है अधिक मजबूत होना चाहिए तथा सक्षम बनाया जाना चाहिए। साथ ही किसानों के हित में कुछ महत्वपूर्ण फैसले भी मोदी सरकार टू पॉइंट ओ के द्वारा लिए जाने चाहिए। और वहीं इसके अलावा उन्होंने ये कहा है कि इससे किसानों की स्थिति को बहुत ही बड़ा यहाँ पे सुधार देखने को मिलेगा। किसानों की आर्थिक स्थिति में बहुत अच्छा यहाँ पे जो है सुझाव सुधार देखने को मिलेगा, ये हनुमान बेनीवाल ने कहा है। और वहीं इसके अलावा आपको बताएँ तो एक और बड़ी बात कही है हनुमान बेनीवाल ने किसानों के प्रति, और उन्होंने कहा है कि मासिक आय बढ़ाने चाहिए और इसको लेकर प्रयास किए जाने चाहिए। उन्होंने कहा है कि हमने देखा है राजस्थान के हिस्सों में जहां पर तिरसठ परसेंट किसान परिवार रहते हैं और औसतन उनके पास जो है एक पॉइंट नब्बे हेक्टेयर ज़मीन प्रति परिवार है। और साथ ही हमने यह भी देखा है कि दो हज़ार सोलह सत्रह में उनकी जो आय थी वह मासिक आय सिर्फ और सिर्फ नब्बे हज़ार रुपये के ही आसपास थी और इसमें कहीं किसानों की आय तो इससे भी कम थी, यानी कि उससे उनके हालत तो बेहतरी जो है बेहद ही बदतर थे, ऐसा यहाँ पे कहा जा गया है। और ये बात कहते हुए उन्होंने कहा है कि उसे बढ़ाने के लिए कारगर कदम उठाने की जरूरत है, यानी कि मासिक आय में भी वृद्धि की जानी चाहिए यहाँ पे मोदी सरकार के द्वारा। और वहीं इसके अलावा ये कहा है कि भंडारण की व्यवस्था का भी विकास होना चाहिए जिससे किसानों को और भी अच्छी अच्छी फसलों की कीमत मिल जाए। तो सांसद बेनीवाल का कहना है कि देश में भंडारण की बुनियादी व्यवस्था को होना चाहिए, सुविधाओं का अभी भी अभाव चल रहा है और इस वजह से देश के कई हिस्सों में किसान की उपज जो है बर्बाद हो रही है, यानी कि फसली जो है बीमा वगैरह सारी की फसली जो भी योजनाएं हैं उनका सही तरह से यहाँ पे समुचित तरीके से प्रावधान किया जाना चाहिए। साथ में उन्होंने यह कहा है कि जो भी भंडारण की व्यवस्था की गई है, साथ में जो भी यहाँ पे अन्न रखने की व्यवस्था की गई है उसको बिल्कुल सही तरह से सिस्टमिक ढंग से पड़ने के प्रणाली तरीके से जो है यहाँ पे रखा जाना चाहिए, तभी किसान की उपज में भी अच्छी वृद्धि होगी और साथ में उपज उनकी उपज जो है बर्बाद भी नहीं होगी। ये बात कही गई है यहाँ पे हनुमान बेनीवाल की तरह और उन्होंने सुझाव दिया है कि भंडारण व्यवस्था की ओर बहुत ही ज़्यादा ध्यान देने की अभी आवश्यकता वर्तमान स्थिति में है और वर्तमान स्थिति में भंडारण की तरफ यदि ध्यान दिया गया तो किसानों की आय का जो है अधिकतर हिस्सा हमको देखने को मिलेगा दो गुना, ये बेनीवाल ने बात कही है। और ये पूरी बात एक बहुत ही बड़ा यहाँ पे आपके लिए अपडेट लेकर आई है कि कर्ज माफी और किसान योजना को लेकर बेनीवाल ने संसद में आपके लिए आवाज़ उठा ली है और आपका यहाँ पे पूरी तरह से समुचित समाधान हो, इसके लिए उन्होंने जो है मोदी जी से भी ये कहा है, आग्रह किया है कि यहाँ पे किसानों की समस्याओं का समाधान करने के प्रति, उस दिशा के प्रति आपके बहुत बड़े कदम उठाने की अभी फिलहाल ज़रूरत है। ऐसी बात संसद में जो है बेनीवाल ने कही है। बेनीवाल ने यह भी कहा है कि जो रैलियां हुई है 2016, 2017, 18 में, और उन्हीं का अब जो है मोदी सरकार को पूरी तरह से हल निकालना चाहिए, क्योंकि वह रैलियां ऐसे ही नहीं हुई थी, वह मांगों को लेकर हुई थी। उनमें कुछ मांगे थी, किसी में मूल्य समर्थन और किसी में कर्ज माफी और किसी में कुछ और मांगे थी, उनको पूरा मोदी सरकार के द्वारा किया जाना चाहिए और उन पूरी मांगों का एक निष्कर्ष और यहाँ पे पूरी मांगों का जो भी है यहाँ पे समाधान वह निकाल कर उन पूरी मांगों उन मांगों को स्वीकार किया जाना चाहिए मोदी सरकार के द्वारा। ये बात कही है हनुमान बेनीवाल ने। तो इस प्रकार से आपके लिए बहुत बड़ी यह खबर है कि बेनीवाल ने जो है आपके लिए आवाज़ उठा ली और कर्ज माफी को लेकर उन्होंने संसद में जो है यहाँ पे एनडीए को ही यानी खुद के दल को ही घेर लिया है और उन्होंने यह कह दिया है कि कर्ज माफी करनी ही चाहिए, किसानों का समस्या का समाधान पूरा का पूरा होना ही चाहिए। तो इस प्रकार से ये बहुत बड़ी है आपके लिए खबर और ताज़ा खबर है आप सभी के लिए। यदि आपको ये ताज़ा खबर, आज की बड़ी खबर अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्योंकि यदि आप एक किसान हैं और आप अपना कर्ज माफ करवाने की जुगत में चल रहे तो ये वीडियो आप ही के लिए, क्योंकि इसमें बेनीवाल ने कर्ज माफी का ही मुद्दा उठाया है। इसलिए आप इस वीडियो को लाइक अवश्य करेगा, शेयर भी अवश्य कर डालेगा, ताकि ये जानकारी आपके भाई बहन मित्रों के पास पहुंच जाए। और साथ ही में आप जो है चैनल को कर ले सब्सक्राइब, ताकि आपको आगे भी ऐसी ही जानकारी सबसे पहले मिल जाए। तो इसमें बस था, आपका बहुत बहुत धन्यवाद है इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।